हेलो गाइस मेरा नाम अंगद है और मैं दोबारा पॉडकास्ट स्टार्ट कर रहा हूँ और इस पॉडकास्ट में मैं आपको बताऊँगा कि लॉन्ग डिस्टेंस RNING, endurance और CONDITIONING क्या होता है, उनके फ़ायदे क्या क्या होते हैं, इनके बीच डिफरेंस क्या होता है और mix martial arts में आपको कैसे हेल्प कर सकते हैं। लास्ट टाइम मैंने वीडियो बनाई थी लॉन्ग डिस्टेंस RNING के ऊपर, इन चीज़ों के ऊपर, लेकिन मैंने डिलीट कर दी थी। तो उसके बाद मुझे काफ़ी मैसेज आए थे कि सर आप दोबारा बनाइए ये वीडियो। सो, बात करते हैं endurance से। Endurance एक्चुअली क्या है, राइट? अगर कोई दो मिनट तक लगातार पंचिंग बैग पे पंच कर रहा है और कोई चार मिनट तक कर रहा है, तो जो चार मिनट वाला बंदा है उसका endurance ज़्यादा है दो मिनट वाले से, राइट? सो कई बार क्या होता है कि जैसे फ़ाइट में आपने देखा होगा कि अब आप में से कोई फाइटर होंगे या फ़ाइट की तैयारी कर रहे होंगे या स्पारिंग की मैं बात कर रहा हूँ या बैक वर्क की बात कर रहा हूँ, अक्सर ये होता है कि जैसे मैं एक मिनट तक पंच मार रहा हूँ, फिर उसके बाद मेरे हाथ भर जाते हैं, फिर पंचेस की स्पीड कम हो जाती है, मैं पंच नहीं मार पाता हूँ पूरी पावर से। और ये अक्सर जैसे कोई भी आप बड़ी फ़ाइट ले लो, या यूएफसी की ले लो या mix martial arts की ले लो, आ, या नॉर्मल फ़ाइट ले लो, या अपनी स्पारिंग की बात करते हैं हम कि जैसे कई बार हम गिल्टिन लगाते हैं, राइट? तो हम पूरी ताकत लगाते हैं, गिल्टी नहीं लगता है, फिर हम खड़े होते हैं, फिर हम पंच मारते हैं, पंच पावर नहीं रहती है क्योंकि हमारे हाथ भर जाते हैं वहाँ पर, राइट? सो या आप क्लिंच गेम ले लो, या क्लिंच गेम में बहुत ज़्यादा endurance लगता है, या वॉल पे क्लिंच ले लो तो उसमें बहुत ज़्यादा endurance लगता है क्योंकि ताकत बहुत लगानी पड़ती है वहाँ पर। सो मैं अगर ताकत लगा रहा हूँ तीस चालीस सेकंड के बाद और मेरा endurance कम हो गया, इसके मैं पंच नहीं मार पाता हूँ। सो इसका जैसे कोई लॉन्ग डिस्टेंस RNING ज़्यादा कर रहा है या किसी का Cardio अच्छा है, बहुत अच्छा है Cardio है कि वो हमसे ज़्यादा सर्वाइव कर पाता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उसका endurance भी अच्छा हो, क्योंकि endurance और Cardio सेपरेट हो गया आपका। Endurance की ट्रेनिंग अलग होगी, Cardio की ट्रेनिंग बिल्कुल अलग होगी। सो endurance की ट्रेनिंग जैसे आइसोमेट्रिक होल्ड्स में आती है, जैसे कि जैसे मैं प्लैंक होल्ड कर रहा हूँ तो मेरा शोल्डर का कोर का endurance बढ़ रहा है, राइट? Cardio अलग चीज़ हो गया, Cardio हो गया आपका heart, it's all about heart, cardio it's all about heart. Like मुझे भागना है, मुझे अपने दिल को स्ट्रेच करना है, यू नो कितना ब्लड फ्लो हो रहा है, कितना यू नो ब्लड मेरा पंप हो रहा है, राइट? सो endurance की जैसे आइसोमेट्रिक होल्ड हो गया, प्लैंक होल्ड हो गया, या मैंने काफ़ी ट्रेनिंग डाली भी है, अगर आप सर्च मारोगे तो Angad Bisht endurance training आ जाएगा आपका। उसमें जैसे मैंने तीन तीन मिनट के जो प्लैंक होल्ड हो गया, पुशअप होल्ड हो गया, फिर शोल्डर टैप हो गया, इस तरीके की एक्सरसाइज होती है जिसमें यू नो आप होल्ड कर रहे हो कोई चीज़ लंबे टाइम तक के लिए। या हैंड स्टैंड जब आप होल्ड करते हो उसमें भी शोल्डर का endurance बिल्ड हो जाता है काफ़ी, या प्लैंक होल्ड करते हो या पुशअप होल्ड करते हो, तो इसमें क्या हो रहा है कि लंबे समय के लिए आप एक ही पोजीशन पे हो, राइट? और धीरे धीरे करके आपके हाथ भरते रहते हैं, लेकिन धीरे धीरे के टाइम के साथ आपका endurance बढ़ता रहेगा और आप ज़्यादा कर पाओगे ऐसे में। या बैक वर्क है, बैक वर्क भी एक काफ़ी अच्छा endurance वर्कआउट है, पर पाँच या छः राउंड से कुछ नहीं होगा, आपको राउंड ज़्यादा निकालने पड़ेंगे, बीस राउंड निकालने पड़ेंगे आपको, तब जाके आपको आपका endurance तीन मिनट के बराबर होगा, जो आपके तीन तीन मिनट के जो फाइट के राउंड होते हैं। जब जाके आप बीस राउंड आप बैक पे निकाल रहे हो, तब जाके आप तीन तीन मिनट के तीन राउंड निकाल पाओगे वो फाइट में। क्योंकि फ़ाइट में बहुत अलग चीज़ होता है, फ़ाइट में प्रेशर होता है, एड्रेनलिन रश होता है, you know, और बाहर से भी काफ़ी प्रेशर होता है। तो वहाँ पर हार्मोन्स के कारण मुझे लगता है कि, मुझे ऐसा लगता है कि जब एड्रेनलिन रश ज़्यादा होता है तो जब बंदा पैनिक होता है तो उसमें endurance या इस पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि मैं अननेसेसरी पावर बहुत ज़्यादा लगाता हूँ। या एक बार मैंने भींच दिया किसी को, पकड़ दिया तो मैं पकड़ के रखूँगा उसे, मैं छोड़ूँगा नहीं उसे, राइट। सो इस तरीके से आप अपना endurance बिल्ड कर सकते हो। रही बात Cardio की, तो cardio cardio it's all about heart, right. तो मुझे करनी है लॉन्ग डिस्टेंस RUNNING, मुझे मारनी है स्प्रिंट। ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। स्प्रिंट इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्प्रिंट में ऐसा होता है कि एनारोबिक एक्सरसाइज होती है। एनारोबिक एक्सरसाइज ऐसी होती है जो ऑक्सीजन की एब्सेंस में होती है, और एरोबिक एक्सरसाइज ऐसी होती है जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होती है, राइट ना। आपने सुना होगा कि जब ऑक्सीजन की एब्सेंस में जो एनर्जी है, जो कार्ब्स हैं, जब वो खर्च होती है तो वो लैक्टिक एसिड बनती है, ग्लूकोज से एनर्जी निकलती है, राइट। लेकिन इसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन के एब्सेंस में वो लैक्टिक एसिड बन जाता है। तो जैसे हमारे कभी पाँव थरथराते हैं, देखा होगा तुमने कि मैं कुछ एक्टिविटीज़ कर दी मैंने तीस से चालीस सेकंड के लिए लगातार, उसके बाद मेरे पाँव थरथराने लग जाते हैं। तो इसलिए होता है क्योंकि लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है हमारा। फाइट में भी ऐसे होता है। फाइट में कई बार स्क्रैम्बल्स होते हैं, राइट। कई बार आपको किसी को नॉकआउट, नॉकडाउन हो गया कोई, आपको नॉकआउट करना है तो आपको पूरी ताकत लगानी पड़ती है वहाँ पर। लेकिन अगर नहीं हुआ सपोज़, या वो नॉक नॉकआउट नहीं हुआ या आ, उसने स्क्रैम्बल्स कर दिए, आपने होल्ड करके रखा था, उसके बाद दिक्कत हो जाती है क्योंकि उसके बाद आपको रेस्ट चाहिए, क्योंकि लैक्टिक एसिड जमा हो गया तो मुझे रेस्ट चाहिए, मुझे इस, मुझे ऑक्सीजन चाहिए, मैं, मैं लूँगा ऑक्सीजन, राइट, ताकि मैं रिकवर कर पाऊँ। और फिर होता है तो ये चीज़ आप जो एनारोबिक जो बिल्ड है, जो एनारोबिक स्ट्रेंथ है, जो एनारोबिक Cardio जो बिल्ड कर सकते हो वो कर सकते हो आप स्प्रिंट में। स्प्रिंट में भी ऐसा ही होता है कि दस सेकंड में पूरी स्पीड से मारता हूँ, फिर दस सेकंड में रेस्ट लेता हूँ, फिर मैं ब्रीथ करता हूँ, ब्रीथ करता हूँ, और ऐसे करके मैं ये बढ़ा भी सकता हूँ। ये जो टाइम लिमिट है दस से मैं पंद्रह सेकंड कर सकता हूँ, फ्यूचर में बीस सेकंड कर सकता हूँ कि मैं बीस सेकंड तक कंटिन्यू भाग रहा हूँ, अब बीस सेकंड में या दस सेकंड रेस्ट कर रहा हूँ या पंद्रह सेकंड रेस्ट कर रहा हूँ। तो फाइट में भी ऐसे होगा, फाइट में आप बीस सेकंड तक लगातार पंच मारोगे फिर आप रिकवरी कर सकते हो। लेकिन अगर आपने बीस सेकंड के अंदर फाइट ख़त्म कर दी तो अच्छी बात है।
तो अक्सर ये होता है कि इसलिए और फिर होती है long distance running. Long distance running भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस RNING होता है कि मैं अपना दिल कितना स्ट्रेच कर रहा हूँ, you know जो मेरा CARDIO है मैं कितने लंबे टाइम तक कर रहा हूँ, तो इससे हार्ट का बहुत ज़्यादा स्ट्रेच होता है और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है लॉन्ग डिस्टेंस RNING, राइट। और प्लस एक और फ़ायदा ये होता है जो मैं पर्सनली मुझे लगता है कि आपको endurance जो पेन सहने की जो क्षमता होती है वो बढ़ जाती है, क्योंकि मेरे ख्याल से क्योंकि काफ़ी हार्मोन्स निकलते हैं आपके, जो पिट्यूटरी ग्लैंड हो गया या जो दिमाग से हो गया, आपका सेरोटोनिन हो गया, डोपामाइन हो गया, इनसे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाती है एज अ फोकस रखने में। और जब आप लॉन्ग डिस्टेंस RNING करते हो तो it's all about consistency. Suppose आप बीस किलोमीटर भाग रहे हो या पचास किलोमीटर भाग रहे हो तो it's all about consistency, like कि आप अपने आप पे फोकस कर रहे हो कि आपकी क्या क्या गलतियाँ थी, आपको कहाँ काम करना है। या ये एक मेडिटेशन की तरह है कि आप दो घंटे तक भाग ही रहे हो तो भाग ही रहे हो, राइट, इसमें ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन नहीं है। तो फाइट में भी ऐसे होता है, फाइट भी एक मेडिटेशन की तरह है। तो long distance RNING, long distance RNING एक मेडिटेशन है और वही चीज़, वही फोकस आपको फाइट में हेल्प करता है। पर लॉन्ग डिस्टेंस के अलग फ़ायदे हैं और शॉर्ट डिस्टेंस यानी स्प्रिंट के अलग फ़ायदे हैं, राइट। जैसे आप बॉक्सर्स देखते हो उनके बारह राउंड चलते हैं, तो बारह राउंड, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस मिनट और एक एक मिनट का रेस्ट ले लो आप, तो उनका, उनका पेस वैसा रहता है, मतलब स्लो स्लो रहेगा, फिर तेज़ रहेगा, फिर स्लो स्लो रहेगा, फिर तेज़ रहेगा, जैब जैब, फिर cross, left hook to the body, right hook to the body, जो भी पावर पंच है, पर फिर वो रीसेट करता है अपने को, jab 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 jab, then again power punch. तो यही होता है, you know, वो अपना स्प्रिंट मार रहे हैं लगातार, बूम बूम। अगर फाइट ख़त्म होगी तो अच्छी बात है, नहीं हो तो फिर रिकवरी करेंगे वो, फिर जैब जैब रीसेट करेंगे। जैसे रेसलिंग ऐसी चीज़ है कि दो दो मिनट के तीन राउंड होते हैं, तो रेसलिंग में तो एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ चाहिए, तीनों के तीन राउंड बिल्कुल तगड़े तगड़ी स्प्रिंट चाहिए, मतलब दो दो मिनट तक आपको बिल्कुल एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ चाहिए, इसलिए रेसलिंग बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है। जैसे जुजित्सु हो गया, तो जुजित्सु में जैसे हम दस दस मिनट के राउंड करते हैं, तो इसमें स्प्रिंट नहीं हो गया, ये एक हो गया कि आप लंबे टाइम तक अपने हार्ट को स्ट्रेच कर रहे हो, लंबा CARDIO चाहिए आपको, ठीक है। और तो यही, यही, यही डिफरेंस है अब बॉक्सिंग के और एमएमए के बीच में और, और स्पोर्ट्स के बीच में। अगर मैं इसकी बात कर रहा हूँ क्या कहते हैं रेसलिंग की, तो मुझे एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ चाहिए, ठीक है। और रेसलिंग वाला बंदा ज़रूरी नहीं है कि जुजित्सु कर पाएगा सही से, क्योंकि उसको दस मिनट तक अपना हार्ट स्ट्रेच करना है, ठीक है। फिर आपका बॉक्सिंग, एक जुजित्सु वाला बंदा या रेसलिंग वाला बंदा ज़रूरी नहीं है कि एक बॉक्सिंग कर पाएगा, क्योंकि छत्तीस मिनट तक आपको endurance भी चाहिए, प्लस आपको CARDIO भी चाहिए, तो इसलिए इन सब चीज़ों के बीच डिफरेंस होता है।
सो लॉन्ग डिस्टेंस आप ऐसा कर सकते हो वीक में एक बार या हफ़्ते में you know हाँ एक बार काफ़ी होगा कि एक हफ़्ते में एक बार आप लॉन्ग डिस्टेंस जाओ, लगभग पंद्रह या बीस किलोमीटर। और स्प्रिंट का ऐसा होता है कि हर तीन दिन में आप एक बार स्प्रिंट सेशन रख सकते हो, जिसमें आप दस सेकंड आप स्प्रिंट मार रहे हो, फिर दस सेकंड रेस्ट कर रहे हो। दस सेकंड स्प्रिंट मार रहा हूँ, दस सेकंड रेस्ट कर रहा हूँ। तो ये आप ऐसे स्टार्ट कर सकते हो कि जैसे आपने बीस राउंड की है पहले दिन, फिर नेक्स्ट टाइम तीस बढ़ा सकते हो, पचास बढ़ा सकते हो और इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो। तो इससे डेफिनेटली हेल्प मिलेगी आपको कि आपकी जो पंचेस हो गया, स्पीड स्पीड वर्क भी होता है स्प्रिंट से काफ़ी, कि मेरे पंचेस की स्पीड बहुत बढ़ जाती है। और लॉन्ग डिस्टेंस RUNNING के अलग फ़ायदे हैं, क्योंकि as a professional MMA में पाँच मिनट के तीन राउंड होते हैं और एम एच आर में तीन तीन मिनट के तीन राउंड होते हैं। सो उसमें स्टेमिना बहुत ज़्यादा चाहिए होता है जो पाँच मिनट के राउंड है, क्योंकि पंद्रह मिनट तक लगातार करना भी काफ़ी बड़ी बात होती है। और जो चैम्पियनशिप राउंड होते हैं वो तो पाँच पाँच मिनट के पाँच राउंड होते हैं, तो पच्चीस मिनट तक। सो इसलिए लॉन्ग डिस्टेंस RUNNING बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। <clears throat> और स्प्रिंट का अलग इंपॉर्टेंस है। ओके सो मैंने endurance के बारे में बात कर दी, मैंने Cardio के बारे में बात की, फिर होती है conditioning. Conditioning मतलब ये है कि मेरी बॉडी कितनी स्ट्रांग है, मैं कितना झेल सकता हूँ, राइट। जैसे जितने भी आप रेसलर लो यूएफसी में, उनकी conditioning स्ट्रांग होती है, क्योंकि उनकी एक्सरसाइज ऐसी होती है जैसे बर्पीज़ हो गया, सपाटे हो गए, you know sprint हो गया, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग होगी, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग में जिम हो गया, बॉडी बिल्डिंग होगी और साथ साथ आपकी स्पारिंग होगी। तो इन सारी जो चीज़ें को मिक्स करके बॉडी की conditioning होती है, राइट। फाइट में क्या होता है कई बार कि जैसे आ, कोई बंदा है उसके पास टेक्निक सब कुछ है और दूसरा बंदा है जिसके पास टेक्निक एवरेज है लेकिन conditioning उसकी स्ट्रॉन्ग है, तो conditioning वाला बंदा जीतने के ज़्यादा चांस होते हैं सेकंड या थर्ड राउंड में। फर्स्ट राउंड में तो ऐसा होता है कि you know power बहुत ज़्यादा रहती है दोनों तरफ, लेकिन सेकंड राउंड में अगर जिसने conditioning स्ट्रॉन्ग नहीं है तो उसकी conditioning वीक हो जाएगी, वो you know उसके ज़्यादा चांस हो जाता है हारने के। और जिसकी conditioning स्ट्रॉन्ग है, आप देख लो अगर कोई भी रेसलर ले लो आप, या कमारू उस्मान ले लो, या खबीब ले लो, हेनरी सेजुडो हो गया आपके, जितने भी ये रेसलर्स हैं इनकी conditioning बहुत तगड़ी होती है, मतलब काफ़ी तगड़ी होती है, राइट। तो एक बार अगर टॉप पोजीशन पर आ गया तो इनको हटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, या इनका एक जो पेस है, पेस बना हुआ रहता है तीनों के तीन राउंड। हालांकि आजकल जो रेसलर हैं यूएफसी में रेसलिंग कम करते हैं, स्ट्राइकिंग ज़्यादा करते हैं, बट फिर भी you know क्योंकि conditioning ये पहले से ही कर रहे हैं, जो एक जो जब हर एक एमएमए एथलीट एक इंडिविजुअल स्पोर्ट्स आता है, कोई जैसे कोई बॉक्सिंग से आ रहा है, कोई रेसलिंग से आ रहा है, कोई जिस से आ रहा है, तो जिस रेसलिंग में काफ़ी मतलब conditioning बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए Conditioning का एक, एक अलग इम्पोर्टेंस है। जैसे कि एक और चीज़ मैंने देखी है कि जो जिम जैसे हम कहते हैं कि बॉडी बिल्डिंग सही नहीं है राइट जिम करना सही नहीं है पर मेरे ख्याल से सही है क्योंकि जिम से आपका आपकी बॉडी की CONDITIONING होती है आपकी बोन्स स्ट्रॉन्ग होती है आप पंच खा सकते हो आपके मसल्स स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। तो जैसे लेग किक हो गया या नेक जब आप नेक ट्रेन करते हो राइट गर्दन की एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट होती है। तो जब आप राइट रोज़ मारते हो या शोल्डर एक्सरसाइज करते हो तो कहीं ना कहीं आपकी नेक स्ट्रॉन्ग हो जाती है तो आप पंच खा सकते हो। ये डेडलिफ्ट हो गया स्क्वाट्स हो गया जो आपको टेस्टोस्टेरोन निकलता है उससे ताकत भी काफ़ी आती है और एट द सेम टाइम आप टफ भी काफ़ी हो जाते हो और endurance आपका बढ़ जाता है मतलब पेन सहने का। सो, इसलिए CONDITIONING के लिए आप क्या कर सकते हो कि आप मतलब आप ऐसे ऐसी एक्सरसाइज करो कि जिसमें एक्सप्लोजिव भी है और स्प्रिंटिंग भी है और एनोरोबिक एक्सरसाइज भी है और साथ साथ एज अ जिम। पर जिम मैं कहता हूँ कि वीक में अगर आप दो या तीन दिन जाओ तो वो भी बहुत है और उसमें आपको जैसे बड़ी बड़ी एक्सरसाइज मारनी है जैसे कि स्क्वाट्स हो गया डेडलिफ्ट्स हो गया। लाइक बाइसेप ट्राइसेप्स ज़्यादा नहीं मार सकते क्योंकि एक बार मेरा हाथ का साइज़ बढ़ गया तो मेरी स्पीड कम हो जाएगी। सॉरी <laughs> तो मेरी स्पीड कम हो जाएगी राइट तो अक्सर ऐसा होता है कि अगर मेरा साइज़ ज़्यादा है तो मेरा endurance कम होगा क्योंकि जितना मसल्स मास होगा वो मुझे ना ऑक्सीजन चाहिए होगी बॉडी में। और जितने लोग पतले रहते हैं उतने फास्ट रहते हैं उतना उनका क्या कहते हैं आ, मतलब स्पीड रहती है endurance उतना ज़्यादा रहता है। पर फिर बात वही आती है कि अगर जो पतला बंदा है अगर वो एक बार जो जो तगड़ा बंदा है जिसकी CONDITIONING ज़्यादा अगर टॉप पे आ गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी फिर। इसलिए सब चीज़ करनी चाहिए मैं ये बोलता हूँ कि आपको CONDITIONING भी करो आप जिम भी जाओ <clears throat> आप RUNNING भी करो लॉन्ग डिस्टेंस RUNNING करो शॉर्ट डिस्टेंस RUNNING करो स्प्रिंट मारो क्योंकि आपकी बॉडी को तोड़ना पड़ता है you know तीनों तरीके। जहाँ से आपको मौका मिल रहा है अपनी बॉडी तोड़ो। जिसके के दस दस मिनट के राउंड करो रेसलिंग के दो दो मिनट के स्पारिंग करो बॉक्सिंग के बारह राउंड निकालो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करो जिम जाओ स्प्रिंट मारो लॉन्ग डिस्टेंस RUNNING करो तब जाके आपको तीनों चीज़ों पे आप काम कर रहे हो यहाँ पर। आप endurance पे काम कर रहे हो आप CARDIO पे काम कर रहे हो आप CONDITIONING पे काम कर रहे हो। सो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको बताया आज। आ, क्योंकि स्टार्टिंग में जब एमेचर फाइट होते हैं तो जो एमेचर फाइटर्स होते हैं वो कई बार अपने स्किल्स के दम पे नहीं जीत सकते हैं अपने वो CARDIO के दम पे जीतते हैं अपने वो टफनेस के दम पे जीतते हैं अपने CONDITIONING के दम पे जीतते हैं। सो अगर आप बिगनर्स हो अगर आप एमएमए स्टार्ट कर रहे हो तो मुझे लगता है कि आपको इन पे बहुत ज़्यादा काम करना चाहिए। एट द सेम टाइम आपको बेसिक जो बेसिक टेक्निक है इस पर काम करो क्योंकि एकदम से एडवांस पर मूव ऑन मत करो क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गलत है। तो ये तरीका सही होता है। सो, इसके अलावा अगर आपको मुझे कुछ भी पूछना है अब मैं वीडियोज़ रेगुलर डालूँगा जो मेरी जो ऐसी वीडियोज़ मैं रेगुलर डालूँगा तो इसमें आपको काफ़ी नॉलेज मिल जाएगा और कुछ भी अगर आपको पूछना है मैं आपको बताते रहूँगा।
एक जो आपकी वीडियोस होगी, बहुत जल्द मैं इसके ऊपर बात करूँगा कि जो नेक की conditioning इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग नेक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको हेड किक पड़ेंगे, आपको पंच पड़ेंगे। और साथ साथ कि एम एम स्टार्ट कैसे करना है, प्रमोशन के बारे में, ये सारी चीज़ें। अगर आपको कुछ भी पूछना है आप मुझे कमेंट कर सकते हो नीचे, और ये वीडियो आप शेयर कर सकते हो अपने जो भी जो फाइटर बनना चाहता है या जो फिटनेस है, जो भी है, कुछ भी है। Okay guys, thank you so much.